नमस्कार, आप देख रहे हैं ek news24 और मैं हूं आपके साथ श्वेता मिश्रा। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar काफी दिनों से एक्टिव मोड में हैं। दरअसल आपको बता दूं कि आज फिर से बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar jdu के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के घर पहुंच गए, जिसके बाद उन्होंने सबको चौंका दिया है। बाकी वो कुछ देर वहां बैठते हैं, कुछ बातें होती है, फिर उसके बाद वो वहां से रवाना हो जाते हैं। बाकी वहां पर बैठने के बाद क्या कुछ बातें हुई है सब कुछ आपको विस्तार से बताते हैं, तो वीडियो को अंत तक पूरा देखें। बिहार के मुख्यमंत्री Nitish Kumar रविवार को jdu के राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के घर पहुंचे। सुबह में पहुंचने के बाद दोनों नेताओं के बीच करीब आधे घंटे तक बातें हुई। बताया जा रहा है कि मुख्यमंत्री करीब पौने दस बजे ललन सिंह के पटना के आवास पर पहुंचे थे। बीजेपी के चाणक्य और केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह के बिहार दौरे के बीच दोनों नेताओं के बीच हुई बातचीत को लेकर चर्चा का बाजार गर्म है। दरअसल मुख्यमंत्री Nitish Kumar इन दिनों कहीं जाने में काफी एक्टिव रहते हैं। कभी सचिवालय चले जाते हैं तो कभी पार्टी के कार्यालय में पहुंच जाते हैं। अक्सर वे अपने दल के नेताओं के घर पर अचानक पहुंच रहे हैं, उन्हें सरप्राइज दे देते हैं। शनिवार को भी Nitish Kumar ने ऐसी एक्टिविटी दिखाई। पहले वह jdu के कार्यालय पहुंच गए और वहां कोई नहीं मिला तो मंत्री विजय चौधरी के घर पहुंच गए। मुख्यमंत्री नीतीश अपने पदाधिकारी दीपक कुमार के आवास पर भी पहुंच गए। सबसे Nitish Kumar ने हालचाल लिया। वहीं रविवार को इसी तरह Nitish Kumar एक बार फिर सुबह सुबह jdu अध्यक्ष ललन सिंह के आवास पर पहुंचकर सबको चौंका दिए। राष्ट्रीय अध्यक्ष ललन सिंह के घर में कुछ समय तक रहने के बाद सीएम Nitish Kumar वहां से रवाना हो गए। सीएम ने उसके बाद पार्टी के पूर्व प्रदेश अध्यक्ष वशिष्ठ नारायण सिंह से भी मुलाकात की। सीएम Nitish Kumar के अचानक ललन सिंह के घर जाने को उनके उसी क्रम का हिस्सा माना जा रहा है, जिसमें वह अक्सर नेताओं के घर अचानक से पहुंच जा रहे हैं। सीएम नीतीश की ललन सिंह से हुई मुलाकात को शिष्टाचार मुलाकात बताया जा रहा है, लेकिन राजनीति के जानकार रविवार की मुलाकात को काफी अहम बता रहे हैं। आज केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह बिहार दौरे पर हैं। 10 माह में पांचवी बार बिहार आ रहे अमित शाह मुजफ्फरपुर के पताही हवाई अड्डा परिसर से बिहार में लोकसभा चुनाव 2024 को लेकर मिशन 40 का आगाज करेंगे। इस दृष्टि से Nitish Kumar और ललन सिंह की मुलाकात को काफी अहम माना जा रहा है। खासकर Nitish Kumar का ललन सिंह के आवास पर जाकर मिलना चर्चा का विषय बना हुआ है।
तो जैसा कि इस मीटिंग के बाद सियासत गरमाई हुई है और ये बातचीत हो रही है कि गृह मंत्री अमित शाह के दौरे के बीच यह मीटिंग हुई है, तो क्या कुछ इसमें खास बातचीत हुई है। बाकी इस खबर में बस इतना ही। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहे हमारे साथ और देखते रहें ek news24। अगर आप ये वीडियो हमारे Facebook पेज पर देख रहे हैं तो हमारे पेज को फॉलो कीजिए और अगर यही वीडियो हमारे यूट्यूब चैनल पर देख रहे हैं तो हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। धन्यवाद।